हेलो गाज नमस्का दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल नेविंडर ब्लॉग में दोस्तों अफगानिस्तान ने जो कि इतिहास रज दिया है सिर्फ इतिहासी नहीं एक किर्केट को एक नए पढ़ाओ पे पहुचा दिया अफगानिस्तान ने जिमें बात कर रहा हू दिया में निजलेंड आया सामने निजलेंड को हराया ऑस्टिलिया और ऑश्टिलिया को हराया बंगलादेश को तो यतने स्ट्रॉंग टीमों को हरा के आगे पहुच के सेमी फैनल तक जगा बनाई और बहुत सारा इसके पीछे उनका मेहनत और लगाव दिखा चायो गुलवदिन नायव हो गुरुबाज हो राशित खान हो मुहम्मद नभी हो सबी प्लेयर्स ने अपना पूरा हंडेड परशंट दो सो परशंट दिया कि इस बार हम सेमी फैनल पहुचेंगे और इवन सेमी फैनल भी नहीं हो सकता है कि वह फाइनल में भी जाए कोई बड़ी बात नहीं कि शायद टीटोंडी वर्ल्ड कप भी जी जाए यह उनका बहुत अडरा अचीबमेंट है अवगानिस्तन आफ्स्टान को जा अंतराष्टी क्रिकेट है बहुत पुराना नहीं है पहला अंतराष्टी क्रिकेट्र और फृत टा करीब करीव 14-15 हों UTS मचा parental परवेश कर लिया इसलियुक्र यह क्या हूं कि बंगलादेश तो यह बहुत पड़ी अचीब्मेंट है और पधाई हो अफगानिस्तान और ऐसे ही मैं चाहता हूं कि हम क्या पूरा क्रिकेट जगत क्रिकेट फैन्स चाहते हैं कि ऐसी दूसरे टीम से भी आए और क्रिकेट फुटबॉल के लेबल में पहुचे जैसे कि नीदरलेंड आयरले स्कॉटलैंड इन तीमों में भी वह शंता है जो कारनामा अफगानिस्तान किया है आने वाले समय में होप सो की वह यह सारे टीम भी कर जाए और और मुकाबले देखने को मिले और कड़े मुकाबले और उनको प्रॉपर सीरीज मिले अफगानिस्तान जैसे टीम को प्रॉपर टेस्ट प्लेइंग नेशन से कंटिन्यू सीरीज मिलना चाहिए ताकि वह और भी उनका गेम में और इंप्रूब हो और बड़े-बड़े ट्रोनामेंट में चबरतस परफोर्मेंस करें तो देखते हैं वह और उनका पर्फोर्मेंस कैसा घरता है साउथ अफरिका के साथ और इंडिया का इंग्लेंड के साथ दूनों से अफगानिस्तान या साउथ अफरीका कोई विजह हमें खुशी होगी कि दूनों ने आज तक कभी वर्ड़कप नहीं जीता है इंग्लेंड औ झाल झाल